दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पर। दोस्तों, आज के टाइम में हम कुछ भी खरीदते हैं तो फिर हमारी सोच ये रहती है कि हमें ब्रांडेड प्रोडक्ट ही खरीदना चाहिए। ब्रांडेड प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी का होता है और Local Made प्रोडक्ट कुछ भी हो उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है। लेकिन ऐसा नहीं होता मेरे दोस्तों, कुछ Local Made प्रोडक्ट अच्छे होते हैं और कुछ ब्रांडेड प्रोडक्ट अच्छे होते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने एक automatic voltage stabilizer रखा हुआ है। ये V guard कंपनी का automatic voltage stabilizer है, मेन लाइन पर लगने वाला voltage stabilizer है और इसका मॉडल है V G M W eight hundred digital. ये एक 5 kva का automatic voltage stabilizer है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ये हमारा स्टेबलाइज़र कैसा बना हुआ है, इसकी क्वालिटी कैसी है, इसके फंक्शंस क्या हैं और हमें ये स्टेबलाइज़र खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। हम आपको पूरा डिटेल के साथ बताएंगे, अंदर से दिखाएंगे, इसके पार्ट्स बताएंगे, पार्ट्स कैसे यूज़ किए गए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इस स्टेबलाइज़र के फ्रंट साइड से। देखिए, इसमें दो एमसीबी लगी हुई हैं। आमतौर पर Local Made stabilizer में केवल एक ही एमसीबी लगी होती है जो कि इनपुट पर लगी रहती है। इसमें दो एमसीबी हैं, एक हमारी एमसीबी मेन लाइन पर है और एक एमसीबी बाईपास। दोस्तों, बाईपास सिस्टम ये होता है कि कभी भी अगर स्टेबलाइज़र में कोई फॉल्ट आ जाता है तो आप एमसीबी को बाईपास मोड पर करके अपनी मेन लाइन डायरेक्ट कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कोई इलेक्ट्रिशियन वगैरह नहीं मिलता है और स्टेबलाइज़र में कोई फॉल्ट आने पर हम लाइन नहीं चला पाते हैं, तो इसमें फंक्शन बहुत अच्छा होता है। आप अपनी मेन लाइन बाईपास कर देंगे जिससे स्टेबलाइज़र आपका ऑफ हो जाएगा और आपकी जो मेन लाइन का करंट आ रहा है इनपुट में, यानी जो हेडल से लाइट आ रही है, वही आपके घर में आउटपुट हो जाएगी, यानी स्टेबलाइज़र आपका डायरेक्ट हो जाएगा। ये आप खुद कर सकते हो, बहुत अच्छा फंक्शन है ये। और देखिए, इसमें जो वोल्ट मीटर दे रखा है ये डिजिटल डिस्प्ले है, ये भी बहुत अच्छा डिस्प्ले रहता है। इसमें हाई कट, लो कट और वोल्टेज सब लिख कर आता है। ये देखिए, इसका ट्रांसफार्मर है, ये एक टोरो ट्रांसफार्मर है, एल्युमिनियम वाइंडिंग में ट्रांसफार्मर रहता है ये। तो आप देख सकते हैं इसमें copper winding नहीं होती है, एल्युमिनियम वाइंडिंग का ट्रांसफार्मर है ये। और इसमें एक दिक्कत ये आती है, कभी भी अगर ट्रांसफार्मर आपका जल जाता है या कोई फॉल्ट आ जाता है तो आपको पूरा ही ट्रांसफार्मर चेंज करना पड़ता है। इसकी बाइंडिंग आसानी से हर जगह नहीं हो पाती है और इसमें काफ़ी खर्च आता है। आप ट्रांसफार्मर जब चेंज करते हो तो इसमें काफ़ी ज़्यादा खर्च आता है, तो वो कस्टमर को काफ़ी महंगा पड़ता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें जो रिले यूज़ की गई हैं उनके बारे में। देखिए, इसमें रिले भी काफ़ी हल्की क्वालिटी की यूज़ की जाती है। ये देखिए, इसमें ये रिले यूज़ की गई है और आपको अंदर से भी खोल कर दिखाएंगे कि ये रिले कैसी दिखाई पड़ती है। ये 5 kVA के स्टेबलाइज़र के हिसाब से मुझे लगता है कुछ हल्की क्वालिटी की रिले है, लेकिन कोई भी ब्रांडेड स्टेबलाइज़र आप लेंगे 5 kVA का तो उसमें रिले इसी तरह की यूज़ होती हैं और रिले में अक्सर फॉल्ट आता रहता है, रिले बहुत ज़्यादा ख़राब होती हैं। और देखिए, आपको अंदर से दिखाते हैं, आप इसके पॉइंट वगैरह देखिए, ये देखिए कि इसकी कॉयल बहुत ज़्यादा हल्की दे रखी है और इसका पॉइंट भी काफ़ी हल्का है, जो कि पाँच के वी के लोड के हिसाब से सफिशेंट नहीं है। यही वजह है कि इसकी रिले में अक्सर फॉल्ट आता रहता है। और मैंने देखा है ज़्यादातर जितने भी ब्रांडेड Voltage Stabilizer हैं, भले ही वो luminous का हो, V guard का हो, Microtek का हो, उसमें रिले ऐसी ही यूज़ होती हैं और फॉल्ट सभी में आता है। अब आपको दिखाएंगे, ये देखिए, ये Local Made Stabilizer में हम पाँच के वी में रिले यूज़ करते हैं, पच्चीस एम्पियर की रिले है। इसकी आप कॉयल देखिए, इसका पॉइंट देखिए, और ये रिले आसानी से ख़राब नहीं होती है और लोड इस पर भरपूर चलता है। आप देख सकते हैं दोनों रिले पास में रखकर आपको खुद क्वालिटी का अंदाज़ा हो जाएगा। ये देखिए, जो ब्रांडेड स्टेबलाइज़र की रिले है बहुत छोटी मालूम पड़ रही है साइज़ में भी, और इसका पॉइंट वगैरह भी काफ़ी हल्का है। और ये जो Local Made Voltage Stabilizer में हम जो पाँच के वी में रिले यूज़ करते हैं उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी मजबूत रिले है, काफ़ी रिलायबल रिले रहती है। अब देखिए ट्रांसफार्मर भी देख लीजिए, जो हमने आपको बताया था ई आई कोर का ट्रांसफार्मर, इस तरह का ट्रांसफार्मर होता है। कभी भी अगर दिक्कत आती है तो इसकी कॉइल चेंज हो जाए। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये ट्रांसफार्मर की बाइंडिंग हो रही है, इसमें कोर वही काम में आ गई। ये देखिए ई आई कोर इस तरह की कोर होती है, इसमें केवल कॉइल चेंज हो जाती है। कॉइल कस्टमर की मर्जी के ऊपर रहता है, अगर copper winding में पड़वाना चाहे copper winding में पड़वा लें, एल्यूमिनियम वाइंडिंग में पड़वाना चाहे तो एल्युमिनियम वाइंडिंग में पड़वा लें। तो ये काफ़ी आसानी से हर जगह रिपेयर हो जाता है और कस्टमर को काफ़ी सस्ता पड़ता है। तो मुझे लगता है ये ट्रांसफार्मर कस्टमर के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। अब देखिए बात करते हैं हम सर्किट की। तो इसमें जो सर्किट यूज़ किया गया है, सर्किट अच्छी क्वालिटी का है, सर्किट में कोई कमी नहीं है किसी प्रकार की, बहुत अच्छा सर्किट है। सर्किट में आमतौर पर फॉल्ट काफ़ी कम आते हैं। ये एक माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड सर्किट है, इसमें हाई कट, लो कट और टाइमर सभी होता है। आमतौर पर आजकल Local Made Stabilizer में भी micro controller based circuit use होते हैं और बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं, सक्सेस सर्किट है। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा कि नेक्स्ट टाइम आप कभी भी Voltage Stabilizer अगर बनवाते हैं तो जहाँ से भी आप स्टेबलाइज़र बनवाएं उनसे आप बोलें कि हमें माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड सर्किट चाहिए स्टेबलाइज़र में, तो आपका स्टेबलाइज़र बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। आपको उसमें हाई कट, लो कट और टाइमर सब कुछ मिल जाएगा, जो कि एक ब्रांडेड Voltage Stabilizer में होता है। बहुत सारे Local Made Stabilizer में डिजिटल डिस्प्ले नहीं देते हैं क्योंकि आमतौर पर एनालॉग मीटर यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके Local Made Stabilizer में भी किसी ब्रांडेड Voltage Stabilizer की तरह डिजिटल डिस्प्ले हो तो आप डिजिटल डिस्प्ले वाला माइक्रो कंट्रोलर किट भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको बाज़ार में नहीं मिलता है तो आप हमसे मंगा सकते हो, हमारे पास अवेलेबल रहता है। स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सअप नंबर दे रखा है। अगर आपको किसी भी तरह का माइक्रो कंट्रोलर सर्किट या फिर डिजिटल डिस्प्ले के साथ माइक्रो कंट्रोलर सर्किट चाहिए है तो आप हमसे मंगा सकते हैं। हम आपको ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी इसकी सप्लाई दे देंगे। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा कंपैरिजन ब्रांडेड Voltage Stabilizer और Local Made Voltage Stabilizer के बारे में। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको कुछ समझ में ना आया हो और आप कुछ पता करना चाहते हो, आप कमेंट करके हमसे पता कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।